आपको दर्शन दिए हैं। सौ परसेंट आपको माता काली ने दर्शन दिए हैं, अगर वो व्यक्ति आपको दिखाई दे। दूसरा संकेत वो होता है कि अगर अगर आपके गुरु के दर्शन, अगर आपने गुरु धारण कर रखा है या आप गुरु मानते हैं किसी को, अगर उनके दर्शन आपको सपन में होते हैं, आपके गुरु के दर्शन आपको सपन में होते हैं, तो माँ ने आपको दर्शन दिए हैं। क्योंकि माँ जो चलती हैं वो भी गुरु आज्ञा से चलती हैं। गुरु जो है वो सर्वोपरि है और हर गुरु में माँ का ही एक अंश विद्यमान होता है। तो अगर गुरु के दर्शन हो तो माता ने दर्शन आपको दिए हैं, माँ ने दर्शन आपको दिए हैं। तीसरा संकेत होता है कि अगर आपको कोई ज्योति, कोई दीपक दिखाई दे, आप माता की सेवा करते हैं, माँ की पूजा करते हैं और आपको कोई दीपक दिखाई दे, कोई ज्योति आपको दिखाई दे, जैसे ज्वाला जी में ज्योति होती है उस प्रकार किसी पत्थर से कोई ज्योति निकलती हुई, किसी दीपक, किसी मंदिर के अंदर ज्योति दिखाई दे, तो ये भी माँ की कृपा का संकेत होता है कि माँ ने आपको दर्शन दिए हैं। इसको बिल्कुल भी वहम में मत लेना, माँ ने आपको दर्शन दिए हैं, पूर्ण विश्वास कर माता की पूजा करना। और चौथा संकेत होता है अगर आपको धूना दिखाई देता है। आपको बता दूं, माँ कालका जी मंदिर में आप जाएंगे, वहां भी माँ का धूना है और माँ के धूने लगे होते हैं। हर देवता का धूना होता है, माँ दुर्गा का भी धूना होता है, गुरु गोरखनाथ जी महाराज का धूना ऐसे नहीं कि गुरु गोरखनाथ जी महाराज का ही धूना होता है, धूना सभी देवताओं का होता है। तो अगर आपको कोई धूना दिखाई दे तो ये भी माँ की कृपा का ही एक संकेत होता है कि माँ ने आपको दर्शन दिए हैं। पांचवा संकेत होता है कि अगर आपको नींबू की माला या नींबू दिखाई दे, वो नींबू आपको चौराहे पर पड़ा दिखाई दे सकता है, वो नींबू आपको माता के मंदिर में दिखाई दे सकता है, आपके घर में दिखाई दे सकता है, या माला मा, माता के गले में नींबू की माला अगर आपको दिखाई देती है सपने में, तो ये माँ की कृपा का संकेत है कि माँ ने आपको दर्शन दिए हैं। छठा संकेत होता है कि अगर माता का कोई मंदिर आपको दिखाई दे रहा है, आपके आसपास कोई माता का मंदिर है, आप घूम के किसी मंदिर में आए हैं, अभी अभी आए हैं, आपने कोई मंदिर देखा है, टीवी में देखा है, या फिर आपने कहीं भी देखा हो, या किसी किताब में वो मंदिर देखा हो या उसके बारे में पढ़ा हो, तो माता का मंदिर अगर आपको दिखाई दे तो माता के दर्शन होने का ही ये संकेत होता है, इसमें बिल्कुल भी संशय नहीं है। और सातवां संकेत होता है कि अगर आपको किसी सिद्ध पीठ स्थान का विग्रह दिखाई दे, विग्रह क्या होता है? जो प्राण प्रतिष्ठित होता है, और जैसे माता कालका जी का विग्रह है, जैसे हनुमान जी का सिंदूरी विग्रह विग्रह होता है, उसी प्रकार से माता कालका का विग्रह जिस पर चांदी की जो है वो वर्क चढ़ाई जाती है, तो ऐसा विग्रह आपको दिखाई दे, सिद्धपीठ विग्रह दिखाई दे, आपने देखा होगा माता पिंडी रूप में दिखाई दे रही हैं आपको, तो ये विग्रह ही होता है। तो माता ने आपको दर्शन दिए हैं, इसमें बिल्कुल भी बिल्कुल भी आपको किसी परेशानी, किसी गलतफहमी में नहीं रहना। माँ ने दर्शन दिए हैं, इसका मतलब दिए हैं। अगर आपको ये दिखाई दे, सिद्धपीठ विग्रह आपको किसी मंदिर का, जो सिद्धपीठ मंदिर होते हैं उनका आपको दिखाई देता है, तो आपको माता ने दर्शन दिए हैं। आठवां संकेत होता है कि अगर माता की कोई मूर्ति आपको बार बार दिखाई दे रही है, कोई मूर्ति, कोई तस्वीर जो आपके मंदिर में है आपको दिखाई दे रही है माता की, या फिर कोई ऐसी तस्वीर है जो आपने कहीं देखी हो, इंटरनेट पे देखी हो, पोस्टर पे देखी हो, किसी मंदिर में, जागरण में, फोटो में कहीं देखी हो, वो मूर्ति या वो तस्वीर आपको सपने में दिखाई दे माँ माँ की, तो इसका मतलब माँ ने दर्शन आपको जरूर दिए हैं, इसमें कोई भी संशय नहीं। और नौवां संकेत होता है, वो होता है अगर आपकी माँ के दर्शन आपको हो, आपकी जो जननी माँ है जिनने आपको जन्म दिया है, अगर उनके दर्शन आपको सपन में हो रहे हैं तो इसका मतलब माँ ने आपको दर्शन दिए हैं, क्योंकि जननी जो माँ होती हैं उनमें माँ काली का ही अंश होता है और माँ अपने बच्चों को दर्शन इसी प्रकार से इन्हीं रूपों में देती है। तो इन रूपों में माँ को स्वीकार आपको करना चाहिए और किसी प्रकार का वहम अपने मन में, दिल में नहीं रखना चाहिए। इसलिए माँ ने आपको दर्शन जरूर दिए। दसवां संकेत होता है अगर कोई स्त्री सजी धजी आपको दिखाई दे रही है, तेईस साल पच्चीस साल की कोई स्त्री, बहुत ही सुंदर स्त्री, हो सकता है वो लाल चुनरी में आपको दिखाई दे रहे हैं, काली चुनरी में आपको दिखाई दे रहे हैं, पूरा श्रृंगार करें, तो भी माँ की कृपा का संकेत होता है, माँ ने आपको दर्शन दिए हैं। ग्यारहवां संकेत, अगर आपको कोई भगत आपको ऐसा दिखाई दे जो भगत माँ काली का है, जो भगत आपके आसपास का है पर माँ काली का भक्त है, क्योंकि माँ काली के भक्त वही सपने में दिखाई देते हैं जो सच्चे होते हैं। अगर वो भक्त आपको दिखाई दे रहा है सपने में, इसका मतलब वो सच्चा भक्त है माँ का। अगर ऐसे भक्त आपको दिखाई दे रहे हैं तो माँ काली ने आपको दर्शन दिए हैं। अगर माँ काली, बारहवां संकेत, अगर बच्ची के रूप में माँ काली आपको दिखाई दे रही है, बच्ची के रूप में, बच्ची के रूप में पता कैसे, जैसे एक तो माँ काली का स्वरूप होता है जीभ निकाल के, और एक छोटी बच्ची ने जीभ निकाल रखी है लाल रंग की और मुस्कुरा रही है, ऐसा अगर आपको दिखाई दे रहा है तो माँ काली आपसे प्रसन्न है, खुश हैं और माँ ने दर्शन दिए। तो अगर इन बारहों में से कोई एक भी संकेत आपको मिलता है सपने में, तो आपको बेझिझक माता की सेवा उठा लेनी चाहिए, अखंड जोत जला लेनी चाहिए माता की ग्यारह दिन की, और व्रत शुरू कर देना चाहिए आपको शनिवार के, और माता के मंदिर में जाना शुरू कर देना चाहिए। इससे माता की शक्तियाँ और जुड़नी शुरू हो जाएंगी आपके साथ और माता की कृपा भी आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना ताकि उनको इस संकेतों के बारे में पता चले जिनको नहीं पता। बाकी माँ जगदम्बा, माँ काली, माँ ज्वाला से मैं विनती करता हूँ कि वो आप पर अपनी कृपा करें। बाबा भोलेनाथ सदैव आपको खुश रखे, आपका परिवार खुश रहे। हम मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।